हमारी मोहल्ले की दो लेडीज़ है काम करती है जैनब बाई और नरसिंह बाई। दोनों इसके अंदर काम करते करते वो झूल गई और वो समझते हो गए खत्म उलझ गई खत्म हो गई वो।
सर एक लाश हमने यहाँ से उठाई है अभी। थोड़ी देर पहले जब हम अंदर घुसे थे इंटर जब यहाँ से लाश उठाई है एक।
इस समय हमारे साथ मौजूद हैं हरदा के ही वो बाशिंदे जो लगातार यहाँ पे जो रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है, बचाव कार्य चल रहा है, उसमें अपनी भागीदारी भी कर रहे हैं। प्रशासन के लोग तो हैं ही। इस समय हमारे साथ हरदा के रहने वाले तमाम लोग मौजूद हैं जो इस फैक्ट्री के आसपास इस समय इकट्ठा हो गए हैं। बड़ी भीड़ है, प्रशासन के लोग तो हैं, एंबुलेंस भी है, लेकिन स्थानीय लोग भी यहाँ मौजूद हैं। क्या क्या आप लोग बताना चाहेंगे, क्या हुआ था?
सर साढ़े ग्यारह बजे के लगभग ये धमाका हुआ। मैं सामने था ये जो लोग रुके वो लोग भी खेत में चले गए थे। धमाका इतना बड़ा था। ये लोग जो सारे काम करते हैं ये बारूद से सने हुए सब रोड पर भागे हैं और बहुत सारे लोग मर चुके हैं।
जी जी। ये ये क्या, ये ये कॉलोनी थी कोई सी?
और बहुत सारी लाशें हमने हाथ से उठाई।
ये कॉलोनी है कोई सी?
हाँ ये पूरा
ये सर कॉलोनी है इकतीस नंबर है वार्ड है यहाँ। तो यहाँ पे लोग रहते भी थे काम भी करते थे और यहाँ पे मतलब काम मतलब आते जाते भी लोग रहते हैं यहाँ पे। जब धमाका हुआ है तो जो राहगीर थे उन तक के मतलब लगी है मतलब राहगीर को फटाके उठा के लेके आए हैं उन तक पत्थर लगे हैं यहाँ पे।
राहगीरों को खेत में से उठा के लाए हमने।
तो ये तो रिहायशी इलाके में फैक्ट्री थी, इससे पहले कभी नजर नहीं पड़ी।
सर प्रशासन की गलती है इसमें हम क्या करें?
सर ये सातवीं मरतबा धमाका हुआ है यहाँ पे।
प्रशासन को समझना चाहिए ये बात।
सातवीं मरतबा यहाँ पे हो चुका है। सात इसके पे छह मरतबा हुआ था पर छह बार यहाँ पे धमाके हुए थे और इसमें चार चार पाँच पाँच लेडीज है और जेंट्स खत्म जा चुके हैं मर चुके हैं।
सर इससे पहले भी दो साल ये राजू अग्रवाल का गोडाउन है और इससे दो साल पहले एक सामने मकान में जो उसके कर्मचारी थे उसके यहाँ भी आग लगी थी।
कौन कम, किसका है ये गोडाउन या फैक्ट्री?
उस समय भी बड़ी दुर्घटना होने से बची है। उस समय भी बहुत सारे लोग घायल हुए थे और ये कम से कम हर बार घटना होती है पर प्रशासन सुप्त है।
हमारी मोहल्ले की दो लेडीज है काम करती है जैनब बाई और नरसिंह बाई। दोनों इसके अंदर काम करते करते वो झूल गई और वो समझते हो गए खत्म उलझ गई खत्म हो गई वो।
सर एक लाश हमने यहाँ से उठाई है अभी। थोड़ी देर पहले जब हम अंदर घुसे थे इंटर जब यहाँ से लाश उठाई है एक।
अभी भी धमाके हो रहे हैं।
सर अब बारूद है तो धमाका तो होगा।
अभी बारूद और अभी भी कुछ लेडीज अंदर है कुछ लोग अंदर है इसके अंदर दबे हुए हैं। मतलब ऐसी बात नहीं निकल गए क्योंकि धमाके हो रहे हैं आग भी लग तो कोई अंदर जाने को तैयार नहीं है।
तो आप ये देखते हैं स्थानीय लोगों की बातचीत हमने आपको सुनाई है, एक तस्वीर हम आपको दिखाते हैं। धमाके अभी भी लगातार हो रहे हैं, पूरी हवा में इस समय बारूद की गंध जो है वो घुली हुई है और इसीलिए प्रशासन के सामने एक बड़ी चुनौती है इस आग पे जल्द से जल्द काबू पाने की। लेकिन फिलहाल लगता नहीं कि जिस तेजी से ये धमाके अभी भी हो रहे हैं, छिटपुट धमाके, ये आग बहुत जल्द बुझ सकेगी, इस, इस बात की संभावना बेहद कम है। लेकिन ये भयावह तस्वीरें हरदा के बैरागढ़ इलाके की, जहां पे रिहायशी इलाकों के ठीक बीचों बीच ये पटाखे का गोडाउन और फैक्ट्री, जिसने कई लोगों को काल के गाल में पहुंचा दिया है। और बड़ा सवाल यह है कि आखिरकार जब इस जगह पे पहले भी हादसे हो चुके थे और आ, लोगों की जान जिसमें जा चुकी थी पहले भी, इसके बावजूद ये फैक्ट्री यहाँ पे क्यों संचालित हो रही थी और जिसकी वजह से इतना बड़ा हादसा आज हरदा में देखने को मिला है।